हेलो एंड welcome है दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से ask me more about YouTube channel पे। तो दोस्तों आज हम एक नए टॉपिक के तरफ आगे बढ़ रहे हैं। पढ़ाई तो हम CMD की ही कर रहे हैं, लेकिन उसमें एक नए टॉपिक को हम आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। अभी तक आपने इससे प्रीवियस वीडियोस में देखा डब्ल्यू एम आई सी की कमांड्स को कैसे हम रन करते हैं। अभी तो वो एक छोटा सा पार्ट है डब्ल्यू एम आई सी का, मैं धीरे धीरे उसके ऊपर आपके लिए और वीडियोस लेके आता रहूँगा। और आज मैं आपके लिए CMD में ही एक नया टॉपिक के ऊपर लेके आया हूँ, क्योंकि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग की वीडियोस में बताया था दोस्तों, CMD के ऊपर बहुत ज़्यादा मतलब कमांड्स हैं, बहुत ज़्यादा कमांड्स हैं इसमें। कुछ कमांड्स तो ऐसी हैं जो इसमें रिटर्न में नहीं होती है, लेकिन वो बैकएंड में बहुत सारी कमांड्स इसके ऊपर हैं। तो आज ऐसे ही मैं एक और कमांड के ऊपर आपके आपको लेके आया हूँ, जिसका नाम है volume command. आज हम volume command के बारे में सीखने वाले हैं, किस तरीके से volume command काम करेगी। बेसिकली volume क्या होता है मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा। यहाँ पर देखिए मेरे पास तीन volume है। volume का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, नंबर वन सी, डी और ई। माफ़ी चाहूँगा, ई नहीं एफ। तो यहाँ पर सी, डी और एफ नाम के मेरे पास तीन वॉल्यूम्स हैं जिस पर हमारी हार्ड ड्राइव होती है, यानी कि हार्ड ड्राइव का जो स्पेस है वो यहाँ पर उसे volume हम बोलते हैं। यहाँ तक आपको सबसे पहले बेसिक समझ में आया होगा volume क्या है। अब यहाँ पर हम आज जो टास्क करने वाले हैं वो ये रहेगा कि volume command का सबसे पहले यूज़ क्या है, उससे क्या बेनिफिट्स हमें मिल सकते हैं, उसके बारे में हम उसको करेंगे, यूज़ करके देखेंगे। सबसे पहले मैंने आपको बताया volume क्या होता है। तो जो भी हमारे हार्ड ड्राइव के ऊपर ड्राइव्स होती हैं उन सभी को हम वॉल्यूम्स बोलते हैं। पहला फंडा आप ये समझ लीजिएगा अच्छी तरह। नेक्स्ट अब हम चेक करेंगे कि वॉल्यूम्स को आखिर हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं कमांड टाइप करता हूँ volume command, जिसको आप VOL type करेंगे। अगर आप ये सोचते हैं, अगर आप नए आए हैं चैनल पर और आपने सबसे पहले इसी वीडियो को प्ले किया है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों काफ़ी सारी वीडियोस पहले अपलोड हैं, पहले आप उसको देखिए। कमांड्स हमने इससे पहले काफ़ी सारी बताई हैं। अभी फ़िलहाल हम हेल्प कमांड को अगर हम टाइप करते हैं तो उसमें ये हमारी कमांड आपको शो हो जाएगी। तो यहाँ पर ये अगर आप देखोगे तो यहाँ पर volume command यहाँ पर आपके सामने शो हो जाएगी। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। Display a disk volume level and serial number. तो बेसिकली एक सीरियल नंबर और एक volume का लेवल के बारे में बताया गया। volume लेवल क्या होता है वो भी आपको मैं क्लियर करूँगा, तो आप इस बात से टेंशन फ्री रहना, आपको कहीं और दिमाग मारने की ज़रूरत नहीं है, इतना काफ़ी रहेगा। अब सबसे पहले हम जान लेते हैं volume command का यूज़ कैसे करना है। तो दोस्तों सबसे पहले volume command को आप टाइप करिए VOL, उसके बाद स्पेस देने के बाद या स्पेस ना भी दें कोई इशू नहीं है, एंटर कर दीजिए। तो यहाँ पर आपने जो बेसिक्स देखा वो मैं आपको बताता हूँ जूम करके पहले। अब आपने क्या देखा, जैसे ही मैंने यहाँ पर volume जैसे ही मैंने यहाँ पर वॉल्यूम करके एंटर किया है, उसके बाद यहाँ पर मेरे सामने कुछ दो ऑप्शंस आए हैं। Volume in drive C has no label, यानी कि उसका कोई लेबल नहीं है। अब लेबल क्या होता है वो भी मैं अभी आपको क्लियर कर देता हूँ। नेक्स्ट हमारे पास लाइन पर लिखा आ गया है इसमें वॉल्यूम सीरियल नंबर इज़ जो भी है। तो यहाँ पर वॉल्यूम का सीरियल नंबर और ये लेबल क्या है इसको हम आगे देखते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले हमारे पास वॉल्यूम देख लेते हैं। पहले हमारे पास बेसिकली तीन वॉल्यूम्स हमारे सामने हैं, सी, डी और एफ, जैसे कि मैंने आपको बताया इस तरीके से, ठीक है। तीन हमारे पास वॉल्यूम्स हमारे सामने हैं, सी, डी और एफ। तो इसको तो वॉल्यूम बोलते हैं। लेबल क्या होता है दोस्तों? लेबल का बेसिकली मतलब होता है कि यहाँ पर नो वॉल्यूम लिखा आ रहा है आपको, न्यू वॉल्यूम, माफ़ी चाहूँगा। इस न्यू वॉल्यूम का जो नाम होता है ना, इसको हम बोलते हैं लेबल। लेबल का मतलब होता है जैसे कि माथे पे कुछ लिख दिया जाए, ठीक है। तो हम जब भी हम कभी किसी बाइक को परचेस करते हैं तो उसका लेबल होता है, उसका भी नाम होता है। तो ऐसे ही ड्राइव्स का जो नाम आप लिख देते हैं उसे हम लेबल बोलते हैं। यहाँ तक तो आपको बात समझ में आ गई होगी। अब प्रॉब्लम ये आती है यहाँ पर कि यहाँ पर CMD बोल रहा है कि यार सी का कोई लेबल नहीं है, जबकि अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पर तो लोकल डिस्क आ रहा है, तो यहाँ पर ये नो लेबल क्यों बोल रहा है? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, बेसिकली लेबल का मतलब होता है काम, सॉरी माफ़ी चाहूँगा, नाम, उसका नेम। नेम क्या है? यहाँ पर जो आप नेम देखते हो ना लोकल डिस्क, ये कोई नेम नहीं होता है, ये कंप्यूटराइज एक नॉर्मल सा लिख दिया जाता है ताकि उसके आगे कुछ ना कुछ तो लिखा आए, ठीक है। और तो यहाँ पर जो भी ये लोकल डिस्क लिखा आ रहा है ये कोई लेबल नहीं है, ये बेसिकली कंप्यूटर के द्वारा एक ऑटो जनरेट जो नाम होता है वो है। तो कंप्यूटर इसको लेबल नहीं मानता है। लेबल का मतलब होता है जब आप खुद से उसे कुछ नाम प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए हम नाम दे देते हैं इसे, और मैं सी को तो नहीं दूंगा अभी, बाद में देखेंगे। मैं एफ़ को देता हूँ नाम। अब बेसिकली एफ़ पे तो पहले से ही नाम है न्यू वॉल्यूम, तो हम पहले एफ़ को चेक करते हैं। तो चलिए हम एफ़ पे चले आते हैं। अब एफ़ को मुझे अगर लेबल चेक करना है तो मैं कैसे लेबल चेक क्यों करूँगा इसका, तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे V O L volume F और आप इस पर कॉलन लगा देंगे और एंटर कर देंगे। अब आप देखिए ऊपर नीचे दोनों कमांड्स को आप कंपेयर करिए। यहाँ पर पहले वाली कमांड में आपको नो लेबल आ रहा था, लेकिन सेकंड वाली कमांड में ऐसा कुछ नहीं आया है। उसमें लिखा आ रहा है volume in drive F is new volume. इसका मतलब जो नाम था वो उसने न्यू वॉल्यूम को यहाँ से उसने पढ़ लिया है। और बाकी आप दोनों में सेकंड जो डिफरेंस आप देखेंगे वो ये है कि वॉल्यूम सीरियल नंबर इज़ उसका अलग है और एफ का अलग है। अब इसका क्या मतलब है उसको मैं आपको बताना चाहूँगा। दोस्तों कंप्यूटर एक, एक ऐसा डिवाइस होता है जिसको खुद नहीं पता कि उसे क्या करना है। उसे जो भी चीज़ बताई जाती है वो हमारे द्वारा होती है, यानी कि यूज़र उसे बताता है।
अगर आपको बेसिक्स नहीं पता है कोई इशू नहीं है, मैं अभी धीरे धीरे करके आपके सामने ये सारे ट्यूटोरियल्स लेके आऊँगा बेसिक टू एडवांस के, जिसमें अगर आपको ये भी नहीं पता है सीपीयू क्या होता है तो वो भी आपको मैं क्लियर करूँगा, ठीक है। और नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना कि अगर आप बिल्कुल बेसिक से जानना चाहते हैं, बेसिक्स का मतलब होता है सीपीयू कैसे वर्क करता है, एएलयू क्या होता है, लॉजिकल यूनिट्स क्या होती हैं, सीयू क्या होता है। मैं टेक्निकल की बात कर रहा हूँ, मैं दोस्तों कोई सिस्टम बनाने के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको B tech, B C A, M C A हर जगह वर्क आती है, हर जगह काम आएगी, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। अब मैं आपको बताना चाहूँगा तो दोस्तों यहाँ पर हर एक ड्राइव, हर एक डिवाइस का अपना एक सीरियल नंबर अलग होता है। इसी से सीपीयू उसे आगे मेज़र करता है, सीपीयू उसे समझता है, सीपीयू को पता रहता है कि किस सीरियल नंबर पे कौन सा डेटा जा रहा है। अगर इनका सीरियल नंबर सेम होगा तो आप ये समझ लीजिए जो डेटा सी पे जाना होगा वो पहुंचेगा एफ पे भी फिर, क्योंकि सीपीयू को नहीं पता चलेगा। सीपीयू हर एक डिवाइस, हर एक डेटा को एक अलग ही नंबर, एक प्रोसेस प्रोवाइड करता है। अगर आपने मेरा टास्क लिस्ट वाली वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन में मैं उसका लिंक दे दूंगा और आपको एंड, एंड कार्ड पे भी, यानी कि बाद में भी आपको एक लिंक मिल जाएगा। तो आप टास्क लिस्ट को देखिएगा, उसमें आपको पता चलेगा कि हर प्रोसेस के लिए अलग एक जनरेट किया जाता नंबर। तो यहाँ पर हर एक ड्राइव का जो सीरियल नंबर है वो अलग है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा वॉल्यूम का मतलब क्या है और सीरियल नंबर क्या है। सीरियल अलग अलग है, इससे सीपीयू पहचान लेता है कि कौन सी ड्राइव का क्या सीरियल नंबर है, उसी को एग्जैक्ट डेटा पहुँचाया जाता है। अब मान लीजिए कि मैंने इसका नाम चेंज किया तो क्या नाम आएगा, तो मैं इसको यहाँ पे नाम चेंज करके मैं लिख देता हूँ learn कंप्यूटर। तो हम यहाँ पे टाइप कर देते हैं। अब मैंने इसका नाम ओके, तो यार कंप्यूटर ही लिख देता हूँ मैं, सिंपल है, कंप्यूटर लिख देते हैं। मैंने यहाँ पे इसका नाम चेंज कर दिया। अब यहाँ पर ये परमिशन मांग रहा है तो हम इसे कंटिन्यू कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि यहाँ पर आपको उसका नाम कंप्यूटर हो गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम CMD पे चलते हैं वापस अपना, और CMD पे टाइप करते हैं फिर से वॉल्यूम एफ। तो अब आप देखोगे उसका जो कंप्यूटर है, पहले नाम था न्यू वॉल्यूम और अब उसका नाम हो चुका है कंप्यूटर। तो अब आपको एक बात तो क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर लेबल क्या होता है। अगर आप ये चीज़ चेक करना चाहो तो आप ये ज़रूर चेक कीजिए कि क्या नाम चेंज करने से कोई सीरियल नंबर बदल रहा है, तो आप देखोगे ऐसा कुछ भी चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। यानी कि एक सीरियल नंबर फिक्स कर दिया गया है, नाम आप चेंज कर सकते हो, लेबल आप चेंज कर सकते हो। यही था हमारा वॉल्यूम के ऊपर, वॉल्यूम कमांड किस तरीके से वर्क करती है, क्या होता है वॉल्यूम, और बाकी जैसे मैंने आपको बताया, अगर आपको बेसिक्स का नहीं आपको जानकारी है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना, उसके ऊपर वीडियो जल्द से जल्द बना के आपके सामने लेके आऊँगा मैं।
तो आई होप कि आपको ये cmd की volume command आपको पता चली होगी। नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा, जल्द से जल्द अपलोड की जाएगी और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye. और अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye.